देखिए, पुरानी कहावत है कि पूत के पांव जो है पालने में ही दिख जाते हैं। कहने का मतलब है कि आपके पहले कदम से ये पता चल जाता है कि आपकी जो सफलता है ये कितनी बड़ी होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में करेंगे हम 3 जनवरी के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs पे। देखिए, आज के वीडियो में बहुत ही खास प्रश्नों का संग्रह लाया गया है जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो बने रहिए। और एक इन्फॉर्मेशन ये देनी है कि जो दिसंबर महीने का मंथली Current Affairs का पार्ट वन था, इसको कल शाम को मैंने अपडेट किया था और इसको आप देख सकते हैं हमारे मंथली Current Affairs के प्लेलिस्ट में जाकर। साथ में जो आपका Yearly Current Affairs है इसका वीडियो भी जो है अपलोड हो चुका है। और जो हमारा पैंतीस सौ Current Affairs वाला जो हर साल रिलीज होता है, तो पैंतीस सौ Current Affairs वाले मैगजीन को भी मैंने रिलीज कर दिया है, जिसमें जनवरी से लगाए दिसंबर तक के पूरे सबसे सेलेक्टिव प्रश्न जो आपको मिल जाएंगे। और इस PDF को सबसे खास बात है कि पैंतीस सौ प्रश्नों को आप एक से डेढ़ घंटे में पढ़ के फिनिश कर सकते हैं और दनादन बिल्कुल एक रिवीजन कर सकते हैं सुपर फास्ट बुलेट ट्रेन की तरह, ठीक है। तो इसको आप जरूर परचेज कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी LINK दी गई है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने वर्ष दो हज़ार पच्चीस तक वैश्विक रोबोटिक्स इनोवेशन हब बनने के अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पाँच साल के एक रोड मैप की घोषणा की है? तो देखिए, ये घोषणा जो है चीन ने की है हाल ही में। याद रखिएगा कि चीन ने वर्ष दो हज़ार पच्चीस तक वैश्विक रोबोटिक्स इनोवेशन हब बनने के लिए अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक पाँच साल के रोड मैप की घोषणा की है। देखिए, जो आपका चीन यानी कि चाइना है, इसके उद्योग और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने यह खुलासा हाल ही में किया है कि जो चाइना है इसके रोबोटिक्स उद्योग से जो परिचालन आय है ये दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार पच्चीस के बीच में प्रतिवर्ष लगभग बीस परसेंट बढ़ने की उम्मीद है। देखिए, दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस का एक आंकड़ा भी प्रस्तुत किया है चीन के सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने। देखिए, बताया गया है कि दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस तक जो आपका रोबोटिक्स का क्षेत्र है, इस क्षेत्र में पंद्रह परसेंट की औसत वृद्धि दर से जो है विस्तार हुआ है चाइना में। तो ये आंकड़ा नोट कर लीजिएगा। चाइना के जितने भी आंकड़े मैं आपको देता हूँ वो आपके लिए बहुत ही खास होते हैं, क्योंकि देखिए चीन जो है दुनिया का सबसे अमीर देश बन गया अमेरिका को पछाड़ कर, और इस समय चीन जो है अपनी महत्वाकांक्षी योजनाओं को और आगे बढ़ा रहा था कि ये जो है वैश्विक इनोवेशन हब बन सके, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में स्थित जवाहरलाल नेहरू रोड का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी मार्ग रखा गया? तो देखिए, जो आपका जवाहरलाल नेहरू रोड है ये आपका सिक्किम वाला रोड है, ठीक है, सिक्किम में स्थित है ये जवाहरलाल नेहरू रोड। इसका नाम बदलकर अब नरेंद्र मोदी मार्ग रख दिया गया है। आइए इस रोड के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। देखिए, हाल ही में सोमगो झील और नाथुला सीमा दर्रे को एक गंगटोक से जोड़ने वाली जो दूसरी सड़क है, इसका नाम बदलकर नरेंद्र मोदी मार्ग कर दिया गया, जिसका आधिकारिक उद्घाटन जो सिक्किम के राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद, इन्होंने किया था। देखिए, जो बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि सीमा सड़क संगठन है, इसके द्वारा निर्मित ये रोड जो है इसने जो है गंगटोक और जो आपका सोमगो झील है इसके बीच की दूरी को 15 किलोमीटर जो है कम कर दिया है। पहले इसे जो है जवाहरलाल नेहरू रोड कहा जाता था, लेकिन अब इसको जो है किस नाम से जाना जाएगा? अब इसको नरेंद्र मोदी मार्ग के नाम से जाना जाएगा। और आपको बता दूं पीएम मोदी के नाम पे इससे पहले जो सबसे हाईलाइटेड चीज़ थी ये थी आपकी जो है मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम। देखिए मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम जो कि गुजरात में स्थित है, इसका नाम बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया था पिछले साल 2021 में। और अभी जवाहरलाल नेहरू रोड का नाम बदलकर क्या हो गया है? नरेंद्र मोदी मार्ग। अगला प्रश्न कि हाल ही में किस राज्य के झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया? देखिए एक और नाम चेंज वाला आ गया प्रश्न। देखिए उत्तर प्रदेश में जो आपका झांसी रेलवे स्टेशन है, अब ये झांसी रेलवे स्टेशन वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। देखिए नाम बिल्कुल हूबहू याद रखिएगा, वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन अब जो है बन जाएगा झांसी रेलवे स्टेशन। और इसके लिए उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, इन्होंने गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। अब सारे ये जितने भी यहाँ पे बोर्ड वगैरह लगे हैं झांसी स्टेशन, इस सब जो है फिर से इसको रीपेंट किया जाएगा और लिखा जाएगा वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। और इससे पहले देखिए योगी बाबा ने काम किया था, उन्होंने मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन और जो फैजाबाद रेलवे स्टेशन है इसको अयोध्या कैंट कर दिया था। तो यहाँ पे देखिए तीन तीन स्टेशनों का जो है मैंने नामकरण जो है बता दिया। इस पेज पे आपको जो है तीन प्रश्न आपके तैयार हो गए। अगला प्रश्न कि हाल ही में किस भारतीय बॉलर ने विदेशी धरती पर 23 टेस्ट मैचों में 100 विकेट पूरे कर लिए हैं? देखिए क्रिकेट से जुड़ा प्रश्न आ गया। क्रिकेट के जुड़े जितने भी प्रश्न होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं और आपने इसको देखा होगा वो एग्जाम में जो है बिल्कुल वैसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं जैसे मैं आपको बताता हूँ। देखिए भारत के एक बहुत ही बेहतरीन बॉलर हैं जसप्रीत बुमराह। इन्होंने केवल और केवल कितने 23 टेस्ट मैचों में 100 विकेट पूरे कर लिए हैं। कहाँ पर? विदेशी धरती पर। देखिए अभी तक जो है विदेशी धरती पर 100 टेस्ट विकेट लेने वाले खिलाड़ियों की सूची मैं आपको दे रहा हूँ। देखिए जसप्रीत बुमराह अब तक जो 104 विकेट ले चुके हैं और विदेशी धरती पर 118 विकेट ले चुके हैं पाकिस्तान के मोहम्मद आमिर, 136 विकेट ले चुके हैं वेस्टइंडीज़ के माइकल होल्डिंग, 137 विकेट ले चुके हैं जहीर खान भारत के, 140 विकेट भारत के मोहम्मद शमी ले चुके हैं, 140 विकेट ले चुके हैं वेस्ट इंडीज़ के एंडी रॉबर्ट्स। ठीक है, तो टेस्ट करियर में सबसे कम विकेट पर विदेशी धरती में 100 टेस्ट विकेट लेने वाले खिलाड़ी बने हैं, इनको याद रखिएगा। और अगला प्रश्न है कि निशस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के लिए भारत के नए राजदूत कौन बने? तो देखिए निशस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के लिए भारत के नए राजदूत अनुपम रे बनाए गए हैं। देखिए जो वरिष्ठ राजनयिक अनुपम रे हैं, इनको जिनेवा में आयोजित होने वाला जो आपका निरस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है, इसमें भारत के अगले अस्थायी प्रतिनिधि के रूप में अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया है।
और अनुपम रे की बात करें तो ये वर्तमान में कहाँ पे काम कर रहे हैं? ये वर्तमान में दिल्ली में विदेश मंत्रालय के मुख्यालय में संयुक्त सचिव के रूप में कार्यरत हैं। और जो आपके अनुपम रे हैं ये इस पद पर पंकज शर्मा का स्थान लेंगे, यानी कि निरस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के लिए भारत के राजदूत के पद पर पंकज शर्मा का स्थान लेंगे अनुपम रे। और पंकज शर्मा को अगर हटाया गया तो उनको कहीं अपॉइंट भी किया गया है। देखिए अब जो पंकज शर्मा जी हैं, ठीक है, तो ये जो है मैक्सिको में भारत के राजदूत बन गए हैं। तो एक प्रश्न यहाँ पे देखिए अलग से मैं बना सकता था, लेकिन मैंने इसी में इसको इंक्लूड कर दिया है क्योंकि प्रश्नों की संख्या बढ़ाना मेरा मकसद नहीं होता है। मेरा मकसद होता है कि आपको एग्जैक्ट हूबहू वैसी जानकारी देना जो एग्जाम में पूछी जा रही है। तो याद रखिएगा पंकज शर्मा मैक्सिको में भारत के नए राजदूत बनाए गए हैं और अनुपम रे जो है ये निरस्त्री, निशस्त्रीकरण पर जो है संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के लिए भारत के राजदूत जो है बनाए गए हैं। अगला है कि हाल ही में किस देश के खिलाड़ी रॉस टेलर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो देखिए जो आपके न्यूजीलैंड के रॉस टेलर हैं, ठीक है, इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। देखिए न्यूजीलैंड के जो अनुभवी बल्लेबाज हैं रॉस टेलर, ये सभी तीन प्रारूपों में यानी कि टी ट्वेंटी में, टेस्ट क्रिकेट में और वनडे में, तीनों प्रारूपों में न्यूजीलैंड के लिए 100 से अधिक मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं। अगला है कि हाल ही में किस देश के विकेट कीपर बल्लेबाज क्विंटन डी कॉक ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास ले लिया? तो देखिए क्विंटन डी कॉक जो है ये आपके दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी थे, इन्होंने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास ले लिया है और इनकी घोषणा दक्षिण अफ्रीका की जो तीन मैचों की श्रृंखला के पहले टेस्ट में भारत से 113 रन की जो हार हुई थी, इसके कुछ घंटे बाद हुई फ्रस्ट्रेशन के कारण कि अब मैं जो है टेस्ट मैच खेलूंगा ही नहीं, ठीक है। तो जो आपके दक्षिण अफ्रीका के विकेट कीपर बल्लेबाज क्विंटन डिकॉक थे, इन्होंने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास ले लिया है हाल ही में। अगला है कि हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक ने India international clearing corporation limited में कितने करोड़ रुपए के निवेश के अधीन कुल नौ दशमलव नौ पाँच प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण करने की घोषणा की है? तो देखिए ये अमाउंट है चौंतीस दशमलव शून्य तीन करोड़ रुपए। याद रखिएगा भारतीय स्टेट बैंक ने कुल चौंतीस दशमलव शून्य तीन करोड़ रुपए के निवेश के अधीन जो है जो आपका India international clearing corporation limited है, इसमें जो है नौ दशमलव नौ पाँच प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण करने की हाल ही में घोषणा की थी। थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं। और देखिए जो भारतीय स्टेट बैंक है इसके बारे में बता दूं, इसकी स्थापना कब हुई थी? एक जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को। मुख्यालय इसका मुंबई में है और इसके अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खारा। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस अमेरिकी वैक्सीन के भारत में इस्तेमाल को मंजूरी मिली? तो देखिए ये अमेरिकी वैक्सीन आपका है कोर्बेवैक्स। यहाँ पे कोर्बेवैक्स आपको दिख रहा है, देखिए दिखेगा क्या, वैक्सीन सब एक ही जैसी दिखती है, ठीक है। कोकोनट का जो पानी होता है, नारियल का पानी, वैसी बिल्कुल दिखती है ये जो वैक्सीन का कलर होता है लगभग, ठीक है। और या फिर कह सकते हैं आप कि ये वाटर की तरह दिखता है। तो जो आपका कोर्बेवैक्स है ये एक अमेरिकी वैक्सीन है और इस वैक्सीन को टेक्सास चिल्ड्रन हॉस्पिटल और बायलर कॉलेज ऑफ मेडिसिन ने विकसित किया है और अब जो है इसके भारत में इस्तेमाल को मंजूरी मिल मिल चुकी है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में कुल 1227 करोड़ रुपए की Panki Kanpur UP multi product pipeline परियोजना का उद्घाटन किया है? तो देखिए जो Panki Kanpur UP multi product pipeline परियोजना है इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश के कानपुर में किया गया है। देखिए जो Panki Kanpur UP multi product pipeline परियोजना है इसकी क्षमता प्रतिवर्ष 45 मीट्रिक मिलियन मीट्रिक टन है। और देखिए इसके साथ में एक और जो है परियोजना की इन्होंने जो है का उद्घाटन किया था। देखिए इसके साथ ही पीएम मोदी ने 356 किलोमीटर लंबी, कितनी? 356 किलोमीटर लंबी बीना रिफाइनरी मध्य प्रदेश पीओएल टर्मिनल का उद्घाटन किया था, जिसकी लागत दो सौ संतानवे करोड़ रुपए है। और इसके साथ में पीएम मोदी ने कुछ और भी कारनामे किए थे। पीएम मोदी ने कानपुर मेट्रो रेल परियोजना का जो है इसके पूर्ण खंड का उद्घाटन किया था और आईआईटी मेट्रो स्टेशन से गीतानगर तक जो मेट्रो की सवारी है, मतलब उसमें सवारी भी की थी इन्होंने टिकट लेकर। आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे पीएम मोदी जो है मेट्रो का टिकट लेके फोटो खिंचवाते हुए दिखे थे योगी आदित्यनाथ जी के साथ में, ठीक है। तो वही वाला उद्घाटन समारोह था, उसी के बाद इन्होंने ये टिकट वगैरह का फोटो वोटो खिंचवाया था। तो पीएम मोदी ने मेट्रो रेल परियोजना के पूर्ण खंड का उद्घाटन किया था कानपुर में। आईआईटी मेट्रो स्टेशन से गीतानगर तक इन्होंने जो है सवारी भी की थी। देखिए कानपुर में मेट्रो रेल परियोजना की पूरी लंबाई 32 किलोमीटर है और इसके लगभग 11,000 करोड़ रुपए की लागत से जो है इसको बनाया गया है। देखिए किसी भी परियोजना के बारे में दो चीज़ें पूछी जाती हैं कि उस परियोजना की लागत कितनी आई और उसकी लंबाई उम्बाई पूछ लेता है, ठीक है, विशेष बातें जो होती हैं। तो अभी जो कानपुर मेट्रो रेल परियोजना स्टार्ट की गई है 32 किलोमीटर लंबी है और इसे लगभग 11,000 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है। देखिए पीएम मोदी ने आईआईटी यानी कि जो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर है इसके चौवनवें दीक्षांत समारोह में भी जो है भाग लिया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। देखिए आज क्वेश्चन का पहला प्रश्न आपके लिए कि इंद्रावती टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है, बताइए। अगला कि भारतीय नौसेना की जहाज आईएनएस केसरी ने हाल ही में किस देश को मिशन सागर के तहत खाद्य सहायता और रक्षा सहायता प्रदान किया है, बताइए। और नेक्स्ट है कि पीएन पनिकर जिनकी प्रतिमा का केरल के तिरुवनंतपुरम में हाल ही में राष्ट्रपति के द्वारा अनावरण किया गया, किस आंदोलन से जुड़े थे, बताइए।
और अगला प्रश्न है कि हाल ही में गुजरात के मुख्यमंत्री ने किस माइक्रो ब्लॉगिंग साइट का गुजराती संस्करण लॉन्च किया है, बताइए। अगला है कि मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना जो है ये किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश की योजना है, बताइए। देखिए कल मैंने इसके बारे में बहुत डिटेल में बताया था, इसको आप कल का वीडियो देख के रिवाइज जरूर कर लीजिएगा क्योंकि ये प्रश्न एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन आप के सही उत्तरों की। देखिए का पहला प्रश्न था कि साल 2021 में विश्व में सबसे अधिक बार डाउनलोड किया जाने वाला एप्लीकेशन कौन बन गया है? ये एप्लीकेशन आपका टिकटॉक है। अगला था कि ईज माई ट्रिप के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो विजय राज और वरुण शर्मा, इन दोनों को ईज माई ट्रिप का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। और न्यू डेवलपमेंट बैंक का जो चौथा नया सदस्य बना है ये आपका मिस्र बना है। और जनवरी 2022 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति की अध्यक्षता भारत करेगा। और आपको बता दूं वर्ष 2021 के लिए हिंदी भाषा का जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है ये दया प्रकाश सिन्हा को दिया गया है। साहित्य अकादमी पुरस्कारों के बारे में मैंने कल के वीडियो में डिटेल में बताया था, तो कल का वीडियो देख के उसको रिवाइज कर डालिएगा। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.